प्रणाम सभी योग प्रेमियों, योगानुरागियों, मातृशक्ति, सबको मेरा प्रणाम। जिंदगी मिली साधना के लिए, बीत जाए न देखो सपन में कहीं, यह जीवन साधने के लिए है। आप साधक हैं, परमात्मा साध्य है, योग एक साधना है। साध लीजिए, सब सद जाएगा। एक ही साधे सब सदे, सब साधे सब जाए। योग को साधिए, जीवन सद जाएगा। आज हम चर्चा करेंगे यूरिन के लिए। पेशाब बहुत ज़्यादा होता हो, पेशाब रुकता न हो, पेशाब में जलन होता हो, आदि विकृतियां हैं हमें। एक उपाय करिए, मस्त रहेंगे। जो बच्चा 12 साल का हो गया है वह भी बिस्तर पर भी शौच कर दे रहा है, पेशाब कर दे रहा है। जानबूझकर तो कोई करता नहीं, नींद में उसे लगता है जैसे मैं बाथरूम में खड़ा हूं और पेशाब हो जाता है। एक उपाय अपनाइए, शरीर के एक अंग को 1 मिनट 30 सेकेंड प्रेषित कर दीजिए। आपका प्रोस्टेट हो, आपके पेशाब में जो भी कुछ विकृतियां हुई हो, सब दूर हो जाएगा। छोटा सा अभ्यास, यह कनिष्ठा उंगली है ना, छोटी वाली उंगली जिसे लेडीज फिंगर कहते हैं, इसके अग्रभाग को अंगूठे से ऐसे ऐसे गौर से देख लीजिए। 30 सेकेंड इसको दबाइए बड़े इत्मीनान से, इसको 30 सेकेंड दबा लें, इस पोर को, अग्रभाग को, और 30 सेकेंड आप इस अंग, कनिष्ठा उंगली के अंगूठे से दबा लें। निश्चित ही पेशाब पर नियंत्रण प्राप्त कर लेंगे, रोक भी लेंगे। पेशाब रोकना नहीं चाहिए, लेकिन हो भी न जाए उस पर नियंत्रण करता है। छोटा सा अभ्यास, यह कनिष्ठा उंगली के अग्रभाग को, यह यूरिन का पॉइंट है बंधु, इसको दबाने से पेशाब में, इंद्रियों में शक्ति आती है। हम छोटे रहते थे, जब पढ़ा करते थे गुरुकुल आदि में, तो लघु शंका लगती थी हमें, तो हम अपने गुरुजनों से जाने के लिए इसी अंगुली को उठा करके अनुमति लिया करते थे। यह पेशाब के इंद्रियों का द्योतक है, तो निश्चित ही लाभ मिलेगा। यह छोटा सा अभ्यास, कनिष्ठा अंगुली कि ऐसे ऐसे गौर से देख लीजिए, एकदम आराम मिलेगा। छोटा सा अभ्यास, आप मस्त रहेंगे। एक उपाय और बता देता हूं, तमाम माताओं का शिकायत होता है, कई बार हमसे पूछते हैं, मेल भी आता है, कि पेशाब रोक नहीं पाते, जब लगता है तो बाथरूम हमें जाना पड़ता है। एक उपाय और कर ले, बैठे बैठे दिन में चार बार पांच बार पेशाब इंद्री को आकुंचन करके दस सेकेंड रोके, फिर छोड़ दें, दस सेकेंड रोके, मूल बंद कहलाता है इसे, फिर छोड़ दें। ऐसा पंद्रह से बीस बार आप करें, आपको लाभ मिलेगा। इसे अश्वनी मुद्रा कहते हैं योग की भाषा में। आप नाम छोड़ दीजिए, कुछ नहीं लेना देना हमें नाम से, हमें तो काम से मतलब है। उस इंद्री को सिकोड़ना, फैलाना या जनन इंद्री संबंधी जितने विकार होते हैं सब पर अपना अधिकार देता है यह छोटा सा अभ्यास। और समय समय पर काला तिल और गुड़, वैसे ठंड में हम लोग तिल आदि खाते हैं ना, ऐसे भी कभी-कभी ले लिया करें। काला तिल और गुड़ बराबर मात्रा में मिश्रण करके नींबू को उतना लड्डू बना करके दो लड्डू आप खाइए। कैसा भी पेशाब में शिकायत हो एकदम मस्त रहेंगे, न जलन होगी, न पेशाब ज्यादा होगा, न पेशाब में जो नियंत्रण हट गया आपका उस पर नियंत्रण हो जाएगा। यह देगा छोटी सी क्रिया। फिर से ध्यान से सुन ले। कनिष्ठ।